मैं आपको इस वीडियो में सिर्फ एक पैटर्न का प्रोग्रामिंग बताऊंगा, सिर्फ एक पैटर्न का प्रोग्रामिंग बताऊंगा, और आप अगर इसको समझ गए तो आप किसी भी तरह का पैटर्न का प्रोग्रामिंग खुद कर सकते हो। मैं इस बात की गारंटी देता हूं आपको। आपको ना किसी भी तरह का पैटर्न जब दिया जाता है ना तो उसके पीछे का एक बेसिक लॉजिक पता होना चाहिए, जो कि मैं आपको यहाँ पे बताने जा रहा हूँ, और वही एक बेसिक लॉजिक सब जगह पे लग रहा होता है, राइट, जो कि आपको समझ में आना चाहिए कि एग्जैक्टली अच्छा इस तरीके से ये पैटर्न को ड्रॉ करना है तो ये लिखना पड़ेगा। बात समझ आ रहा है क्या? वो ऑटोमेटिक आपको समझ में आने लगेगा। तो सबसे पहले आपको ये वीडियो को एंड तक देखना है और इस पैटर्न को समझना है। देखो यार क्या है ना, मैं कोई भी एक पैटर्न उठा लेता हूँ, मैं कोई भी एक पैटर्न उठा लेता हूँ, मैं उसको लेकर के समझाऊंगा, बाकी सारे बन जाएंगे। तो यहाँ पे मैं एक पिरामिड को पकड़ लेता हूँ, ठीक है, ये मेरा स्टार, ये मेरा स्टार, ये मेरा स्टार, और यहाँ पे ये स्टार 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 स्टार, ठीक है, और यहाँ पे भी स्टार है, स्टार है, स्टार है, स्टार है, स्टार है, स्टार है, ठीक है। मुझे ये पैटर्न को क्या करना है, ये पैटर्न को मुझे डिस्प्ले करवाना है, राइट। क्या प्रोग्राम लिखेंगे कि ये पैटर्न हमारा डिस्प्ले हो, इसके लिए हमें लॉजिक सोचना है। देखो मैंने अपने चैनल पे ऑलरेडी सी, सी प्लस प्लस और पाइथन तीनों लैंग्वेज सिखा करके रखा है, तो आप चाहो तो वहां से जाकर कोई भी लैंग्वेज सीख सकते हो। लेकिन यहाँ पे हम लोग सी प्लस प्लस यूज करेंगे और सी प्लस प्लस के जरिए ये काम करेंगे। हालांकि कोई भी लैंग्वेज में सेम लॉजिक होगा, सेम लॉजिक होगा, क्योंकि हम यहाँ पे लूप और इफ एल्स यूज करने वाले हैं, तो लूप और इफ एल्स तीनों लैंग्वेज में होता है, जो मैंने पढ़ाया हुआ है ऑलरेडी, ठीक है। तो आप जा करके किसी भी लैंग्वेज को यूज करो, लेकिन लॉजिक तो समझना होगा कि इसके पीछे का बेसिक लॉजिक क्या है। तो देखो सबसे पहले कोई भी पैटर्न आपको दिया जाता है तो आप उसको पेपर में ड्रॉ करो। मैंने क्या कहा, स्टेप नंबर वन, कोई भी अगर आपको पैटर्न दिया जाता है तो उस पैटर्न को क्या करो, आप पेपर में ड्रॉ कर लो। उसके बाद आपको क्या करना है, इसको रो और कॉलम में डिवाइड कर लेना है। मैंने कहा आप इसको क्या कर लो, रो और कॉलम में डिवाइड कर लो। तो मैं यहाँ पे इस चीज को इस तरीके से रो और कॉलम में क्या कर दिया, डिवाइड कर दिया। देखो आप, ये हो गया, ओके, बहुत बढ़िया। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको इसमें इसका इंडेक्स लिख देना है, है ना। तो अगर मैं रो का इंडेक्स लिखना चाहूँ तो कहां से कहां तक, जीरो वन टू थ्री, हो गया काम खत्म। उसके बाद column zero one two three four five six, खत्म ना। यहां तक आपको बात समझ में आ गया होगा। तो रो जा रहा है जीरो से थ्री तक और कॉलम जा रहा है जीरो से सिक्स तक। तो ये एक लूप बनाएंगे हम रो के लिए, जीरो से थ्री तक जा रहा होगा, और उसके अंदर फिर एक लूप बनाएंगे जो जीरो से सिक्स तक जा रहा होगा। ये आपको सब जगह करना है, मैंने कहा सब जगह करना है। ये पहला स्टेप आपको पहले पैटर्न को बना लेने हैं, देन आपको क्या करना है, देन आपको ये करना है कि आपको इसको रो और कॉलम में डिवाइड कर देना है, ठीक है। उसके बाद आपको इसका क्या कर देना है, इंडेक्स लिख देना है इस तरीके से, रो का और कॉलम का। अब देखो यार ध्यान से सुनना, ये मेरा क्या है, ये बेसिकली मेरा रो है, और ये मेरा क्या है, ये मेरा यहां से यहां तक जो है ये मेरा क्या है, कॉलम है। ओके, इस बात को आपको समझ में आ रहा होगा। तो ये हो गया, ये हो गया। पहले इतना के लिए आप क्या करो, प्रोग्राम लिखो, पहले इतना के लिए। अभी हमने स्टार वगैरह डिस्प्ले नहीं करा है, बस हम क्या कर रहे हैं, हमको ये बात पता लगा कि कितने रो हैं और कितने कॉलम हैं, बस ये चीज आपको पहले पता होना चाहिए, ठीक है। तो यहां तक आपको पहले प्रोग्राम लिखना है। तो आप क्या करो, यहाँ पे कोई भी लैंग्वेज जो भी आपके पास है, आप सी प्लस प्लस यूज कर सकते हो, आप सी यूज कर सकते हो, आप पाइथन यूज कर सकते हो। पाइथन में भी मैंने लूप पढ़ाया हुआ है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, एक लूप बनाना है। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ फोर, इंट रो नाम का एक मैं वेरिएबल बनाता हूँ। रो इज इक्वल टू कहाँ से? ज़ीरो से लेकर के। देखो आपका रो कहाँ से कहाँ तक जा रहा है, पहले देख लो आप। रो जा रहा है हमारा ज़ीरो से लेकर के थ्री तक। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे row is equal to zero और ये जा रहा होगा row less than less than equal to कहाँ तक? थ्री तक। क्योंकि मुझे थ्री को इंक्लूड करना है, इसलिए मैंने यहाँ पे इक्वल टू थ्री लिख दिया। अगर ये इक्वल टू आप देने में इंटरेस्टेड नहीं हो तो फिर आपको यहाँ पे फोर लिखना पड़ेगा, तभी तो ज़ीरो वन टू थ्री तक जाएगा। क्लियर है ये बात? ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, हर बार रो को एक एक बढ़ाते जाना है। हर बार क्या करना है, आपको रो को एक एक बढ़ाते जाना है। ओके, यहाँ पे सेमीकोलन देकर के रो प्लस प्लस। ओके, अब पाइथन में अगर आप फोर लूप बना रहे हो तो उसका सिंटेक्स अलग होता है, बट हाँ सी सी प्लस प्लस में दोनों का सिंटेक्स यही है, ये बात आपको समझ में आ रहा होगा। ओके, तो यहाँ पे आपका फोर लूप ये बन चुका है किसके लिए, रो के लिए, तो ज़ीरो से थ्री तक जा रहा है। अब हर रो में ध्यान से सुनो, जैसे रो नंबर ज़ीरो होगा ना, तो हर एक रो में जो कॉलम का वैल्यू है वो कहां से कहां तक जा रहा है, ज़ीरो से लेकर के सिक्स तक। देखो ना, सिक्स कॉलम इसमें भी है, पहला वाला में भी सिक्स कॉलम है, दूसरे वाला में भी सिक्स कॉलम है और तीसरे वाले में भी सिक्स कॉलम है, है कि नहीं है? है। तो आपको ये टेबल बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, हर जैसे कि अगर पहला रो चल रहा है ना, तो उसमें आपको पूरा का पूरा कॉलम चलाना पड़ेगा, कहां से कहां तक, जीरो से लेकर के सिक्स तक। तो आपको इसके अंदर फिर से एक लूप बनाना है, बात समझ आ गया, इसके अंदर फिर से एक लूप बनाना है। तो for int column is equal to zero है ना, यहां से स्टार्ट करेंगे और कॉलम का value less than equal to ले जाएंगे कहां तक, सिक्स तक। और हर बार क्या करेंगे, कॉलम को हम प्लस प्लस कर रहे होंगे, तो कॉलम प्लस प्लस, इस प्रकार से ये क्या हो गया, यहाँ पे आपने रो और कॉलम को क्या कर दिया, रो और कॉलम को डिस्प्ले करवा दिया। सपोज मान लो कि हमारे पास रो और कॉलम बनके तैयार है, हाँ ये टेबल बनके तैयार है। ये भी प्रोग्राम जो है, ये जो चीज है, ये भी आपको हर पैटर्न पे लगभग लगभग लिखने पड़ रहे होंगे, बात समझो, ठीक है। तो ये चीज आपको, क्योंकि देखो ये टेबल बनाया ना, इससे एक टेबल बन जाता है, इससे क्या होता है, एक टेबल बनके तैयार हो गया आपका। ये टेबल बनाने का एक बेसिक स्ट्रक्चर आप ऐसे समझ लो, ठीक है। तो आपका यहाँ पे एक टेबल बनके रेडी है। हालांकि इस चीज को मैंने डीपली एक्सप्लेन करा हुआ है, अगर आप मेरे प्रोग्रामिंग जो वीडियो है उसको आपने अगर देखा हुआ है तो मैंने वहां पे टू डायमेंशनल एरे में ये चीज बताया हुआ है, ठीक है। बट फिर भी यहाँ पे अभी आपको समझ में आ गया कि कैसे हम एक टेबल बना के तैयार कर लिए। ओके फाइन। अब इसके बाद समझो, इसके बाद क्या करना है ना, आपको लिखना है यहाँ पे रो और यहाँ पे लिखना है कॉलम। देखो देखना है यहाँ पे अगर हम पूरे अगर अच्छे से देखें ना, तो कहीं कहीं पे स्टार है और कहीं कहीं पे खाली है। ठीक से देखो ये बात, यहाँ पे जैसे कि देखो ये जीरो नंबर रो में देखो सारे कॉलम को देखोगे तो सिर्फ थ्री में स्टार है, बाकी सब में खाली है। देखो ना यहाँ पे खाली है, यहाँ पे खाली है, यहाँ पे खाली है, यहाँ पे खाली है। अब हमको यही बात डिसाइड करना है कि कहां कहां स्टार होगा। मैंने कहा कहां कहां स्टार होगा, ये बात हमें डिसाइड करना है, बस कहानी खत्म। तो यहाँ पे रो, अगर हम रो नंबर जीरो ले रहे हैं, रो नंबर जीरो ले रहे हैं, तो कॉलम किस किस कॉलम में, रो नंबर जीरो का किस किस कॉलम में स्टार है, तो सिर्फ थ्री में है। मैटर समझ में आ गया, हमने यहाँ पे थ्री लिख दिया। अब हम इसको बढ़ाएं तो रो बेसिकली बढ़ के जा रहा है जीरो वन टू थ्री तक, है ना। तो अब वन नंबर में चेक करते हैं तो वन नंबर में किसमें है, टू है, थ्री है, फोर है। तो आपको इसी तरीके से लिख देना है टू थ्री फोर। ये अगला स्टेप है, ये आपको करना ही है।
जैसा भी पैटर्न आप बना दियो बना दियो आप पैटर्न पैटर्न बनाने के बाद आपको क्या करना है, पैटर्न बनाने के बाद आपको इंडेक्स लिखना है, उसके बाद आपको ध्यान से देखना है कि कहाँ कहाँ पे स्टार है। आपको इसी तरीके से रो और कॉलम लिख लिख के आपको बनाना है, ठीक है। तो टू में देखो कहाँ कहाँ पे है, वन में है, टू में है, थ्री में है, फोर में है, फाइव में है। तो आप लिख दो यहाँ पे one two three four five, हो गया काम। थ्री में देखो किसमें किसमें है, ये आपका जीरो में है, one two three four five six, खत्म ना, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए, राइट। ये हो गया हमारा, ओके। अब देखो मैं यहाँ पे आता हूँ प्रोग्राम में और इसके अंदर में मैं लिखता हूँ इफ, इफ एक कंडीशन होगा, इस कंडीशन पे हम क्या कर रहे होंगे, सी आउट कर रहे होंगे, सी आउट कर रहे होंगे स्टार को, किसको, स्टार को, ठीक है। और अगर ऐसा नहीं हुआ तो हम वहां पे क्या कर रहे होंगे, वहां पे हम कर रहे होंगे ये कि हम वहां पे डिस्प्ले करवा रहे होंगे किसको, ब्लैंक स्पेस को, ठीक है। अब यही बात है आपको ध्यान में रखना है कि कहां पे हम स्टार डिस्प्ले करवाएंगे। तो हमें इन सब पोजीशन पे, इन सब चीजों पे ये जो है ना थ्री है, टू थ्री फोर है, देखो जब रो नंबर जीरो होगा और कॉलम नंबर थ्री होगा तो वहां पे स्टार होना चाहिए। रो नंबर जब वन होगा, कॉलम नंबर टू थ्री फोर होगा तो वहां पे स्टार होना चाहिए। जब रो नंबर टू होगा तो वहां पे one two three four five पे स्टार होना चाहिए। तो ये कंडीशन अभी हमको पता करना है। बात समझ रहा क्या? वो जो इफ के अंदर में जो कंडीशन लिखेंगे ना, वो कंडीशन अभी हमको पता करना है। तो वो कंडीशन पता करने के लिए देखो कोड कैसे, मतलब लॉजिक देखो कैसे हम करते हैं, ध्यान से देखना। आपको यहाँ पे एक चीज समझ में आना चाहिए, मालूम है क्या, ये इनिशियल वैल्यू और ये फाइनल वैल्यू, ये जो लिखा हुआ है ना कॉलम का, वो आपको रो के रिस्पेक्ट में लिखना है। हाँ, मैंने कहा ये जो पहला और आखिरी जो वैल्यू है उसको रो के रिस्पेक्ट में लिखना है और उन सब के लिए फिर हम एक जनरल एक्सप्रेशन, जनरल कंडीशन लिखेंगे, ठीक है। चलो यहाँ पे हम पहले एक काम करते हैं और कुछ इस तरीके से समझने का कोशिश करते हैं, ठीक है। देखो ध्यान से, मैं एक स्टेप और खींच रहा हूँ यहाँ पे, है ना, क्योंकि मैंने कहा ना एक को मैं डीपली एक्सप्लेन करूंगा, उसके बाद तो मैं फटाफट से कर रहा हूँ, आपको समझ में भी आएगा, ठीक है। तो देखो यहाँ पे, यहाँ पे देखो क्या यहाँ पे लॉजिक इसके बाद चलेगा। लॉजिक ये चलेगा कि आपको पता लगाना है, आप ना इस जीरो पे जिस पे एक वैल्यू होगा ना उस पर आप दिमाग मत लगाना, जिस पे सिर्फ एक वैल्यू होगा ये आपका दिमाग खराब करेगा, तो ये ऑटोमेटिक निकल कर जाएगा, आप इसको रहने दो, किसी और को आप देख लो, किसी और को आप देख लो। तो आप इसको वन को देखो, ये जो है, ये जो टू थ्री फोर है, ये क्या है एक्चुअली, ये कॉलम का वैल्यू जो है ना वो टू या टू से बड़ा है लेकिन फोर या फोर से छोटा है। ये मैथ्स आपको समझ में आ रहा होगा, देखो ना टू या टू से बड़ा लेकिन फोर या फोर से छोटा। तो यहाँ पे कैसे लिखा गया है, ये जो कॉलम का जो वैल्यू होगा, ये जो कॉलम का जो वैल्यू होगा ये आपका क्या होगा, टू या टू से बड़ा होगा, ठीक है। तो आप ऐसे लिख सकते हो कि कॉलम का जो वैल्यू है वो ग्रेटर देन इक्वल टू है किसके, टू के, टू या टू से बड़ा एंड और छोटा है किससे, फोर या फोर से छोटा, फोर या फोर से छोटा। तो ऐसे लिख सकते हैं कि कॉलम का जो वैल्यू है वो लेस देन इक्वल टू है फोर। तो अगर आप इसको सॉल्व करके देखोगे तो इसमें क्या आएगा, टू या टू से बड़ा लेकिन फोर या फोर से छोटा, तो क्या आएगा, टू थ्री फोर, यही तो आएगा। तो ये तो आ गया, देखो ये लॉजिक आपको समझ में आना चाहिए, राइट। अब देखो यहाँ पे ये कॉलम का वैल्यू वन से स्टार्ट हो रहा है और फाइव तक जा रहा है, मतलब ये कॉलम का वैल्यू वन या वन से बड़ा होगा, कॉलम का वैल्यू वन या वन से क्या होगा, बड़ा होगा, लेकिन लेकिन ये और भी कह सकते हैं, कॉलम का वैल्यू वन या वन से बड़ा होगा और और कॉलम का वैल्यू जो होगा वो लेस देन इक्वल टू होगा कितना, फाइव तक। तो बात को समझो, मैं अगर आपको बोलूं कि कोई एक ऐसा रेंज बताओ जो वन या वन से बड़ा होगा, वन या वन से बड़ा होगा लेकिन छोटा होगा फाइव से या फाइव के बराबर, मतलब फाइव या फाइव से छोटा होगा लेकिन वन या वन से बड़ा होगा, तो कौन कौन आएगा, one two three four five. दिमाग लगा कर सोचो, वन या वन से बड़ा लेकिन फाइव या फाइव से छोटा, तो क्या आएगा, one two three four five, यही तो आएगा, ये रेंज तो आएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो कॉलम का वैल्यू जीरो या जीरो से बड़ा होगा, हाँ बिल्कुल जीरो या जीरो से बड़ा होगा, एंड एंड कॉलम का value less than equal to होगा कहाँ तक, सिक्स यहाँ पे लिखेंगे। मैटर्स में आ रहा है क्या, बहुत बढ़िया, ये आप कर लिए, ये आप कर लिए। अब ये पहला वाला पे दिमाग मत लगाओ, ये ऑटोमेटिक निकल जाएगा, ठीक है। अब इन सब के लिए एक जनरल एक्सप्रेशन लिखना है, मैंने कहा इन सब के लिए एक जनरल एक्सप्रेशन आपको लिखना है, तो कैसे करोगे, देखो मैं आपको बता रहा हूं, ध्यान से सुनना। आपको दिमाग ये लगाना है, आपको दिमाग ये लगाना है कि ये वन से टू कैसे बना होगा, ये वन से टू कैसे बना होगा, क्योंकि देखो आपको ये टू को हटाना है अभी, है ना। मैं थोड़ा दूसरा पेन लेता हूँ, देखो ध्यान से, ये टू जो है ना, ये टू को रो के रिस्पेक्ट में लिखना है और ये फोर को भी आपको रो के रिस्पेक्ट में लिखना है, और ऐसा वैल्यू लिखना है कि वो चीज़ सब में लग जाना चाहिए, इन सब में, ठीक है। तो अभी हम इन सबको हटाने वाले हैं, तो ध्यान से सुनना मैं जो बोलने जा रहा हूँ। मैं आपको एकदम सीधा सीधा समझाऊं, एकदम सीधा सीधा, तो आपको दिमाग ये लगाना है कि ये अगला स्टेप जो हमारा होगा, देखो यहां तक सारे में सेम होगा, ठीक है। अब इसको सोचना है आपको कि ये जो वन है, यही चीज सोचना है, यही अलग अलग होगा, ठीक है। ये वन और ये टू में क्या रिलेशन है, ठीक है, और वही रिलेशन इसमें भी आना चाहिए कि ये टू, ये टू और ये टू और वन में क्या रिलेशन है। फिर आपको यही सोचना है कि ये थ्री और जीरो में क्या रिलेशन है। देखो बात को समझना, इन दोनों के बीच में क्या रिलेशन हो सकता है, मतलब ये टू को ऐसा क्या यहां पे लिखे कि ये बन जाए और तीनों के लिए सेम हो, तीनों नहीं मतलब सबके लिए सेम हो, बात समझ रहा है क्या। तो क्या हम इसमें ध्यान से सुनना, देखो क्योंकि col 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 greater than equal to greater than equal to सब जगह है, तो हम इसको लिख सकते हैं col greater than equal to, यहां तक तो तीनों में था तो तीनों के लिए हमने एक लिखा, बट यहाँ पे टू है, यहाँ पे वन है, यहाँ पे जीरो है, यहाँ पे क्या लिखें, यहाँ पे क्या लिखें। एक बात आप सोच पा रहे हो क्या, देखो ध्यान से, अगर हम थ्री में से वन घटा दें तो टू आ जाएगा। देखो यहाँ पे थ्री माइनस रो कर दिए, रो का वैल्यू कितना है, वन है ना, तो थ्री माइनस रो कर दिए तो मेरा ये आ गया। इसमें भी देखो टू मेरा रो का वैल्यू है, अगर हम इसमें भी थ्री माइनस रो करेंगे, अगर हम थ्री माइनस रो यहाँ पे भी करेंगे तो कितना जाएगा, थ्री में से टू घटाएंगे, अरे रो का वैल्यू टू है ना, तो थ्री में से टू घटाएंगे तो कितना जाएगा, यहाँ पे वन आ जाएगा। तो थ्री माइनस रो करने पे यहाँ पे भी आ रहा है। अब ये रो का वैल्यू भी थ्री है तो थ्री माइनस थ्री करने पे क्या आ रहा है, जीरो आ रहा है। ये जस्ट रीजनिंग है, मैंने कहा ये जस्ट रीजनिंग है कि वन से आपको टू बनाने हैं, टू से आपको वन बनाने हैं और थ्री से आपको जीरो बनाने हैं। तो आप क्या करोगे बताओ, ऑब्वियस सी बात है, इसको माइनस करोगे थ्री माइनस ये तो ये बन गया, थ्री माइनस टू ये बन गया, थ्री माइनस थ्री ये बन गया, बात समझ गया। तो ये क्या है, एक्चुअली रो का वैल्यू था, हाँ बात सही है, तो थ्री माइनस रो लिख देंगे यहाँ पे, क्या लिख देंगे, थ्री माइनस रो। देखो ना थ्री माइनस रो हमने लिख दिया, ओके ठीक है। अब ये सब जगह पे एंड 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 है, तो इन सब के बदले एक तो एंड लिख दिया। मैं इसको क्या कर रहा हूँ ना, बस एक जनरल एक्सप्रेशन लिखने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक, जनरल कंडीशन।
तो ये मेरा सब जगह पे एंड एंड। अब देखो ये col less than equal to less than equal to सब जगह पे है, तो मैंने यहाँ पे लिख दिया col less than equal to, okay. अब देखना ध्यान से, अब आपको फिर से वही सोचना है, दिमाग लगाना। ये वन है क्योंकि ये रो से ही बनाना है आपको, ये रो वन है और वन से आपको क्या बनाना है फोर, वन से आपको क्या बनाना है फोर, और फिर ये टू है, टू से आपको क्या बनाना है, टू से बनाना है आपको फाइव। जैसे अभी यहाँ से यहाँ गया ना, अब ये यहाँ से यहाँ, मैटर समझ आ रहा है क्या? तो वन से फोर, फिर टू से बनाना है फाइव और फिर थ्री से बनाना है कितना सिक्स। देखो कैसे बनेगा ये, दिमाग लगाओ ये क्या है आखिर, वन से फोर कैसे बनाओगा, प्लस थ्री हो गया, प्लस थ्री हो गए, तो थ्री प्लस वन करेंगे तो फोर, थ्री प्लस टू करेंगे तो फाइव और थ्री प्लस थ्री करेंगे तो सिक्स। मतलब, मतलब ये कि आप यहाँ पे लिखोगे थ्री प्लस रो, हाँ खत्म, बात समझ आ रहा है क्या, खत्म हो गया। यही लॉजिक आपको सोचना होता है। अब ये जो लॉजिक है ना, ये जो लॉजिक है ना, देखना ये भी थ्री वाला में ऑटोमेटिक आ जाएगा। देखना अभी यहाँ, अभी बताओ कि रो का वैल्यू कितना है, जीरो। रो का वैल्यू कितना है आपके पास, जीरो। देखो ना, पहला वाला मैं बात कर रहा हूँ उसको समझाने जा रहा हूँ, इसमें देखना ऑटोमेटिक फिट आ जाएगा। तो रो का वैल्यू कितना है, जीरो है। तो यहाँ पे ये कह रहा है, तब, तब यहाँ पे रखेंगे, ये कंडीशन पे रख के देखते हैं कि क्या आएगा। Col greater than equal to, col greater than equal to three minus row, three minus row मतलब कितना, थ्री माइनस रो का वैल्यू कितना, जीरो, थ्री माइनस जीरो तो जीरो, थ्री माइनस जीरो तो कितना हो जाएगा three, right. And, and column का value less than equal to three plus row, three plus row, तो रो का वैल्यू कितना है जीरो, तो थ्री प्लस जीरो कितना हो जाएगा थ्री। अब मेरे को एक बात बताओ, एक ऐसा नंबर बताओ, एक ऐसा रेंज बताओ जो थ्री या थ्री से बड़ा होगा लेकिन छोटा होगा थ्री या थ्री से, छोटा होगा थ्री या थ्री से, तो आप बोलोगे सिर्फ थ्री आएगा, सिर्फ थ्री आएगा। और देखो ना यहाँ पे सिर्फ थ्री आ रहा है, मैटर समझ आ रहा है क्या? तो आपको फोकस करना है इस पे, मतलब इस कंडीशन के ट्रू होने पर आप क्या लगा रहे होगे, इस कंडीशन पे ट्रू लगा, इस कंडीशन के ट्रू होने पर आप स्टार लगा रहे होगे, ये बात समझ आ रहा है क्या? और बाकी जगहों पे आप क्या लगा दोगे, ब्लैंक स्पेस, बस कहानी खत्म हो गया काम मेरा, ठीक है। तो यहाँ पे आप लिखोगे, यहाँ पे देखो आप कोड में आओ और यहाँ पे इफ वाला जो है ना ये डब्बा, यहाँ पे जो पैरेंथेसिस खाली था, यहाँ पे अभी हम बनने जा रहे हैं, क्या लिखेंगे, इफ अगर, अगर कॉलम का वैल्यू, अगर कॉलम का value greater than equal to होता है, ग्रेटर देन इक्वल टू होता है किसके, आप एक पैरेंथेसिस और लगाओगे, यहाँ पे लिखोगे थ्री माइनस रो के, थ्री माइनस रो के एंड, एंड, एंड कॉलम का value less than equal to होता है किसके, थ्री प्लस रो के, बस हमारा क्या, थ्री प्लस रो के, ये जो अभी हमने लगाया था ना उधर निकाला था ना, बस हो गया काम मेरा। अब ध्यान से सुनना, ये पूरा फॉर लूप चलने पे एक कॉलम कंप्लीट कर रहा है। देखो ये पूरा है रो के लिए, ये एक रो पे ये एक पूरा कॉलम, ठीक है। फिर ये एक पूरा कॉलम चलने के बाद फिर ये दूसरा रो, दूसरा रो के लिए फिर से एक पूरा कॉलम, मैटर समझ आ रहा है। तो हम चाहेंगे कि जब एक बार पूरा पूरा कॉलम मेरा डिस्प्ले हो जाता है, एक कॉलम पूरा जब चल जाता है तो लाइन ब्रेक करके नीचे आ जाए। बिल्कुल देखो ना आप यहाँ पे, अब देखो ऐसा है कि नहीं, एक पूरा कॉलम चलने के बाद लाइन ब्रेक हो रहा है ना और नीचे आएगा। तो यहाँ पे इस काम को करने के लिए हम क्या करेंगे, ये पूरा कॉलम चलने के बाद, ये क्योंकि कॉलम के लिए है, ठीक है, तो ये पूरा कॉलम चलने के लिए मैं यहाँ कॉलम चलने के बाद मैं यहाँ पे सी आउट कर दूंगा एंड एल को, मैटर समझ में आ रहा है क्या, एंड एल को, तो लाइन ब्रेक हो जाएगा। मैं आपको दिखाऊं, दिखाता हूँ मैं चला के, मैं इसको सेव करा और सेव करके मैं यहाँ पे बिल्ड एंड रन करता हूँ, राइट। आप देखना यहाँ पे अब भी एरर दे दिया, क्यों भाई, इसलिए क्योंकि सेमी कॉलन छोड़ दिया, बहुत जालिम चीज़ है, इंग्लिश में बहुत मैटर नहीं करता बट प्रोग्रामिंग में बहुत तगड़ा, राइट। बिल्ड एंड रन मैं करता हूँ और यहाँ पे देखो ये हमारा डिस्प्ले हो चुका है। बात समझ में आ रहा है क्या? हाँ, अगर आप चाहते हो कि थोड़ा सा गैप गैप आए तो आपको क्या करना पड़ेगा, आप यहाँ पे स्टार के आजू बाजू भी गैप लगा दो, यहाँ पे ये स्टार के इधर भी गैप और स्टार के इधर भी गैप। अब आपने यहाँ पे गैप लगाया तो यहाँ पे भी गैप लगाना पड़ेगा, बात समझ आ गया? तो एक दो तीन कैरेक्टर यहाँ पे, तीन यहाँ भी। मैं इसको सेव करता हूँ, अब मैं बिल्ड एंड रन करता हूँ, आप देखना यहाँ पे गैप आपको दिख रहा होगा। सो मैं तो उम्मीद करता हूँ कि यार ये चीज़ आपको बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। अगर आपको समझ में नहीं आया तो वीडियो को थोड़ा सा फिर से पीछे से करके थोड़ा सा एक बार और समझने का कोशिश करो। हमने कुछ नहीं करा है, देखो ध्यान से, हमने एक रो बनाया। ये बेसिकली क्या होगा, जितना भी रो होगा तो कितना रो है वो चीज़ के लिए कोड है ये, ये कितना कॉलम बनेगा इस चीज़ के लिए, ठीक है। अब इन रो कॉलम पे कहाँ पे कहाँ पे स्टार होगा, ये लॉजिक यहाँ पे है, कैसे समझना है वो चीज़ मैंने आपको बताया। उसके बाद इन जगहों पे स्टार प्रिंट कर देंगे और बाकी जगहों पे स्पेस, खत्म ना, खत्म हो गया। अभी आपको और भी तरह का चीज़ें मैं आपको सिखाऊंगा, ठीक है। पहले तो आप कमेंट करके बताओ कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, और अगर आप नेक्स्ट पैटर्न के लिए अगर आप डिमांड करोगे तो मैं फिर से एक पैटर्न लेकर के आऊँगा और इसी तरीके से समझा के बताऊंगा, तब आपको और अच्छे से क्लियर होगा, राइट। और वैसे कर करके आपका पूरा पूरा मैं प्रोग्रामिंग डेवलप, programming logic जो है उसको डेवलप मैं करवाऊंगा, ठीक है। ये मेरी जिम्मेवारी है और मैं अपनी जिम्मेवारी को समझता हूँ। तो चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लो, और कमेंट करके मेरे को बताना कि अगला वीडियो आपको चाहिए या नहीं चाहिए पैटर्न का। मैं दिल बनाने के लिए सिखाना चाह रहा हूँ आपको, पूरा हार्ट बना के देखो आप, है ना। चलो बढ़िया, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।